हे my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे ही होंगे। तो आज मैं बनाने वाली हूँ सरसों वाली केला की सब्ज़ी। उसके लिए मैंने लहसुन को छील लिया है। यहाँ पे एक बड़ा चम्मच मैंने सरसों रख लिया है। अब इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट बना के रेडी कर लिया है। अब सब्जियों को काट लेते हैं। तो केलों को इस तरह से छील लेंगे। इसे छीलने में ना थोड़ा सा समय लगता है। तो सभी केलों को मैं छील के काट के दिखाती हूँ। तो सारे केलों को ना मैंने छील लिया है। अब इस तरीके से काटेंगे। एक केले में ना दो टुकड़ा करके, और इसके ज़्यादा पतले पतले स्लाइसेस भी नहीं करेंगे, थोड़े मोटे मोटे ही रखेंगे। आलू को भी मैंने छील लिया है, ऐसे राउंड शेप में मैं कट कर रही हूँ। अब यहाँ पे हम टमाटर चॉप कर लेंगे। दो टमाटर मैंने लिए हैं, इसे अच्छे से चॉप कर लूँगी। तो मैंने टमाटर को चॉप कर लिया है। अब यहीं पे हम धनिया पत्ता को भी बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे मसाले जाएंगे। तो यहाँ पे एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसमें एक बड़ा चम्मच बेसन भी हम ऐड कर लेंगे। बेसन ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे हम गैस ऑन कर लेते हैं। एक कढ़ाई चढ़ा लेंगे। यहाँ पे मैंने सरसों तेल डाल के गरम कर लिया है। अब यहाँ पे हम केले को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन हम फ्राई कर लेंगे सारे केले को। तो केले हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब यहीं पे ना हम आलू को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन करना है हमें इसे भी।
तो यहाँ पे हमारे आलू भी गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, अब इसे निकाल लेंगे। यहीं पे हम तड़का ऐड करेंगे एक टीस्पून मेथी दाना, एक मिर्ची पाउडर। यहाँ पे ना मसाले हमने लिए थे, सरसों का पेस्ट जो बनाया था, नमक, एक चम्मच मिर्ची, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा, मरीच, एक चम्मच धनिया पाउडर। और यहीं पे ना हम टमाटर को भी ऐड कर लेंगे। थोड़ी देर ढक के पकाएंगे। मसाले हमारे अच्छे से गल चुके हैं। मसालों ने हमारे तेल छोड़ने शुरू कर दिया। अब यहीं पे हम सारी सब्जियों को डाल के एक कप जितना पानी डाल के इसे अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। तो सब्ज़ी हमारी अच्छे से पक चुकी है। अब यहीं पे हम ग्रेवी के हिसाब से पानी डालेंगे। तो यहाँ पे ना हम धनिया पत्ता को भी डाल लेंगे। इसे ढक के हम पाँच मिनट छोड़ देंगे। तो सब्ज़ी हमारे बन के तैयार हो चुकी है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।